गिरावट आपको इस समय दिख रही है वो है IEX। हमने एक्सक्लूसिव बात करी थी कल पावर मिनिस्टर साहब के साथ और उन्होंने कुछ ऐसे कमेंट्स किए हैं जो IEX के लिए काफ़ी नेगेटिव हो सकते हैं। एक बार सुन लेते हैं पावर मिनिस्टर का क्या कहना है।
मार्केट कपलिंग को लेकर काफ़ी लंबे समय से चर्चा चल रही है।
वो हाँ, वो कुछ कंसल्टेशन और हो रहा था, तो ये मार्केट कपलिंग होगा, इसलिए होगा क्योंकि उसकी ज़रूरत। और ये एक देश है, पूरे देश को हमने एक ग्रिड से जोड़ दिया है। अब ये कहीं से बिजली आप बना कर कहीं बेच सकते हैं, तो पूरा देश में एक प्राइस हो, ये आवश्यक है।
सर, कोई टाइमलाइन आप इस पे दे पाएंगे कि कब तक?
ना टाइमलाइन अभी हम चेक करते हैं कि क्या हुआ कंसल्टेशन में, उसके बाद।
तो कंसल्टेशन जारी है बट मार्केट कपलिंग आने की तैयारी में है, ये आपके लिए बड़ी बात निकल कर आ रही है जो पावर मिनिस्टर ने कहा है। तो समझते हैं इसका इंपैक्ट IEX पर कितना है। 5.5% ऑलरेडी आप इसे नीचे देख रहे हैं। क्या ये एक बार की गिरावट में सेटल हो गया है? क्यों मार्केट कपलिंग के लिए IEX को नेगेटिव माना जाता है? कुशल है हमारे साथ तैयार बताने के लिए। कुशल, बताइए क्या होगा इसका इंपैक्ट?
बिल्कुल दीप, आप देखिए यहाँ पर IEX पर जब भी मार्केट कपलिंग को लेकर कोई भी न्यूज़ या अपडेट या डेवलपमेंट होते हैं तो इस पर बड़ा इंपैक्ट आपको देखने को मिलता है। और आज के दिन में अब देखिए 5% तक की गिरावट इस स्टॉक में हो चुकी है। ऑफ कोर्स ये जो पावर मंत्रालय की तरफ से जिस तरह के स्टेटमेंट आते हुए नजर आ रहे हैं उससे तो यही समझ में आ रहा है कि जो मार्केट कपलिंग का इशू है, जिस कारण से यहाँ पर इनकी जो मोनोपोली है, यानी कि DAM RTM में इनकी मोनोपोली है और कुछ मार्केट में अगर आप कुल मार्केट वॉल्यूम में देखेंगे तो IEX का 90% मार्केट शेयर भी है। प्राइस डिस्कवरी का सबसे भरोसेमंद एक्सचेंज ये माना जाता है और जिस तरह से यहाँ पर मार्केट कपलिंग अगर हो जाती है, यानी कि सभी एक्सचेंजेस के लिए एक ही मार्केट क्लियरिंग कीमत अगर तय होती है, तो जाहिर सी बात है कि इसका जो सीधा सीधा जो स्पेशलिटी है वो ये लूज आउट करते हुए नज़र आएंगे और इसी कारण से यहाँ पर आपको दबाव देखने को मिल रहा है। अगर आप मार्केट कपलिंग पर अब तक का अपडेट देखेंगे तो जून 2023 में पावर मिनिस्ट्री की ने CERC को मार्केट कपलिंग के कंसल्टेशंस और साथ ही इम्प्लीमेंटेशन को चरणबद्ध तरीके से शुरू करने का निर्देश दिया था। उसके बाद अगस्त में इन्होंने कंसल्टेशंस किए, यानी कि विभिन्न स्टेक होल्डर्स के से यहाँ पर सुझाव मंगाए CERC ने, और साथ ही नवंबर में हमने आपको बताया था कि यहाँ पर जो सुझाव मंगाए थे उसमें ज़्यादातर स्टेक होल्डर्स इसके पक्ष में नहीं थे, 70% अप्रॉक्सीमेटली इसके पक्ष में नहीं थे। अब ये जो अपडेट आता हुआ दिख रहा है RK Singh साहब की तरफ से, उससे तो यही जाहिर हो रहा है कि वापस से जो इनका बिजनेस मॉडल है ओवरऑल IEX का, उस पर फिर से खतरा जो है मार्केट कपलिंग का मंडराता हुआ नजर आ रहा है, जिस कारण से आज आपको यहाँ पर इतनी बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है।
ओके, तो ये है आज वापस से गिरावट की वजह। वैसे जब हमने पिछली बार मैनेजमेंट से बात की थी तो वो कॉन्फिडेंट लगे कि शायद नहीं होगा, लेकिन मंत्री जी तो साफ साफ कह रहे हैं कि करना ही पड़ेगा।
यस, करना ही पड़ेगा,
ये तो मामला थोड़ा सा सीरियस हो गया एक्चुअली,
काम चल रहा है उस पर,
मतलब इसके पीछे आगे पीछे होना ही होना है।
होना ही है बेसिकली।
तो ये थोड़ी सी समस्या वाली बात है और इसीलिए IEX में आप देख रहे हैं ये तेज़ गिरावट भी। आइए बढ़ते।